Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे channel SHIV TwinFlameJourney पर। माँ लविंग ट्विन सोल्स, आप सबों को बहुत बहुत प्यार एवं आभार। जितने भी नए सोल मेरे इस चैनल पर आए हुए हैं उन सभी का स्वागत करती हूँ। divine masculine chaser कब बनते हैं? प्रियो, जिस प्रकार इस twin flame journey में एक पड़ाव आता है रनर चेजर का गेम, जिसमें डीएफ चेजर बनी होती है और डीएम रन करते रहते हैं, ये पहली स्थिति है। लेकिन एक ऐसी स्थिति आती है जब डीएफ खुद पर काम करके खुद को कंप्लीट कर लेती है और उस वक्त डीएम उन्हें चेस करते हैं और डीएफ रनर होती है। तो ये कब होता है? आज का ये वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट है, तो इसे ध्यान से सुनिए, पूरा सुनिए। प्रियो, आप जानते हैं कि जब तक डीएफ चेजर की एनर्जी में है और डीएम रन कर रहे हैं, तब तक ये सिचुएशन बहुत ज़्यादा पेनफुली होती है डीएफ के लिए, क्योंकि वो लगातार हर्ट होती रहती है, ट्रिगर होती रहती है, लो वाइब्रेशन में जाती रहती है। लेकिन ये स्थिति बदल सकती है, वो एक रनर बन सकती है और डीएम चेजर बन सकते हैं। लेकिन वो स्थिति कब आती है? जब डीएफ के लाइफ में परिवर्तन होते हैं, बदलाव होते हैं, जब वो खुद को बदलती है। और वो कैसा होता है? जब एक डीएम को चेजर बनने पर वो मजबूर कर देती है। तो आइए जानते हैं इसके विषय में। फर्स्ट पॉइंट है पूरी रीति से मूव ऑन करना। डीएफ जब तक डीएम के पीछे भाग रही है वो और भी ज़्यादा भागते हैं, लेकिन जब डीएफ बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है, हर्ट हो जाती है, तो वो डिसाइड करती है कि अब मुझे अपने डीएम के पीछे नहीं भागना, अब मुझे खुद की ओर मुड़ना है, मुझे मूव ऑन करना है, और वो अपनी ओर मुड़ जाती है। उसके बाद वो खुद पर काम करती है और इसके द्वारा उसकी एनर्जी सेव होने लगती है। जब तक वो अपनी एनर्जी डीएम को दे रही है तब तक वो लो वाइब्रेशन में जाती है। अगर वो अपनी एनर्जी को सेव कर ले तो उसके बाद डीएम को एनर्जी नहीं मिल सकती। तो यहाँ पर डीएफ का अपनी ओर मुड़ना एक बहुत बड़ा पड़ाव है, जब वो अपनी एनर्जी को सेव करना शुरू करती है। सेकंड पॉइंट है चेजिंग और वेटिंग के एनर्जी से बाहर आना।
जब डीएफ ये निर्णय करती है कि अब वो डीएम के पीछे नहीं भागेगी तो वो खुद पर फोकस करती है और इसके साथ ही वो वेटिंग की एनर्जी से बाहर आ जाती है, यानी कि डीएम के कॉल या मैसेज का अब वो इंतज़ार नहीं करती। डीएम के लाइफ में क्या हो रहा है, वो थर्ड पार्टी में चले गए या उन्होंने मैरिज कर ली, वो किसके साथ घूम रहे हैं, क्या कर रहे हैं, इसके बारे में जानना अब डीएफ की कोई दिलचस्पी नहीं होती। वो अपने आप में पूरी रीति से फोकस रहती है और किसी भी रीति से वो अपने डीएम को चेज नहीं करती, यानी कि डीएम का फोटो, डीपी, मैसेजेस ये सब देखना वो छोड़ देती है। और जहाँ तक हम कहते हैं कि अपने डीएम को सोल लेवल पर भी चेस मत करिए, यानी कि अगर आप उनकी डीपी फ़ोटो वगैरह देख रहे हैं और सोल लेवल पर उनका पीछा कर रहे हैं, यानी कि बार बार आप उन्हें याद कर रहे हैं, तो उससे भी उनको एनर्जी मिलती है। तो जब आप उनके बारे में सोचना छोड़ देंगे और ख़ुद पर फोकस करेंगे तो आपकी एनर्जी आप में ही लगी रहेगी और उनकी ओर एनर्जी जाना बंद हो जाएगी। तो इस प्रकार आप सोल लेवल पर भी उनका पीछा करना छोड़ देते हैं। तो ऐसे में आप अपनी चेतना के आधार पर अपनी जर्नी में आगे बढ़ने लगेंगे। थर्ड पॉइंट है रेगुलर inner work करना। इस जर्नी में inner work करना बहुत ज़रूरी है और एक ट्विन फ्लेम्स के लिए ये और भी ज़्यादा ज़रूरी है और इसे पूरी ज़िंदगी आपको करना है, क्योंकि इसी के द्वारा आप अपनी शिव शक्ति को बैलेंस रख सकते हैं, डिवाइन से कनेक्ट रह सकते हैं, क्योंकि जब तक डिवाइन से गाइडेंस न मिलते रहे तब तक आप इस जर्नी में आगे नहीं बढ़ सकते। इसीलिए जब डीएफ को ये पता चलता है कि inner work के द्वारा ही वो अपनी इस जर्नी को पूरा कर सकती है, तो वो खुद पर काम करना शुरू करती है। ध्यान, मेडिटेशन, साधना, प्रेयर के द्वारा वो अपने भीतर कार्य करती है और इसके द्वारा वो अपने तमाम वुंड्स, ब्लॉकेजेस और डार्कनेस पर कार्य करती है, जिसके द्वारा वो धीरे-धीरे क्लियर होने लगते हैं और वो अपने शुद्धतम रूप में आने लगती है। इसके द्वारा वो एक रियल डिवाइन फेमिनाइन बनने लगती है। तो रेगुलर inner work करना बहुत ज़रूरी है इस जर्नी में और एक डिवाइन फेमिनाइन को ये बात मालूम होती है, क्योंकि इसके द्वारा वो हमेशा डिवाइन से कनेक्ट रहती है, जिससे डिवाइन का मार्गदर्शन उन्हें मिल सके।
फोर्थ पॉइंट है
अनकंडीशनल लव और सेल्फ लव में आना। ये जर्नी अनकंडीशनल लव और सेल्फ लव दोनों ही सिखाती है। इसके द्वारा जब आप अनकंडीशनल लव में होते हैं तो ईश्वर के स्वभाव में होते हैं और उस वक्त आपके हृदय में सिर्फ प्रेम ही प्रेम होता है। आप प्रकृति से प्यार करते हैं, आप जीव जंतुओं से प्यार करते हैं, आप पेड़ पौधों से प्यार करते हैं, आप दुनिया के हर एक इंसान से प्यार करते हैं, आप अपने ट्विन से प्यार करते हैं। आप किसी में भी असमानता नहीं रखते, कोई अंतर नहीं रखते। हर इंसान आपके लिए बराबर होता है। यहाँ तक कि यदि किसी ने आपको आपकी ज़िंदगी में अगर ट्रिगर किया था, उसके लिए भी आप उन्हें माफ़ कर चुके होते हैं, यानी कि आप फॉरगिवनेस में होते हैं। और सेल्फ लव, इसे आप सीखते हैं कि आप खुद की कंपनी को एंजॉय करते हैं, आप खुद के साथ रहना पसंद करते हैं, आप अपने खाली समय में जो भी काम आपको पसंद है, जिसके द्वारा आपको खुशी मिलती है या आपकी वाइब्रेशन हाई होती है, उसे करते हैं। चाहे शॉपिंग हो या कुकिंग हो, डांस करना, सिंगिंग या कहीं घूमने जाना। तो इस प्रकार आप इन बातों में व्यस्त रहती है और इसके द्वारा आप अपनी एनर्जी को उसमें लगाती हैं। तो इसके द्वारा आपको और ज़्यादा खुशी मिलती है। आप खुद की केयर करते हैं, खुद पर ध्यान देते हैं, तो ये आपको हाई वाइब्रेशन में ले जाता है, जिससे आपकी एनर्जी और ज़्यादा बढ़ती है। फिफ्थ पॉइंट है कंप्लीट फील करना। जब आप खुद पर काम करके खुद को हील कर लेंगे, बैलेंस कर लेंगे, तो उस वक्त आपको अपने ही भीतर कंप्लीटनेस फील होगा। पहले जो आपको एक अधूरापन महसूस होता था, आपकी सोल बार-बार अपने ट्विन को ढूंढती थी, आप अकेलेपन को, अधूरेपन को महसूस करते थे, अब वो बात आप महसूस नहीं करेंगे, क्योंकि आप खुद में कंप्लीट होंगे। आपका इनर डीएमडीएफ बैलेंस होगा, आपकी शिव शक्ति मर्ज होगी, जिसके द्वारा आप यही फील करेंगे कि मेरा डीएम, मेरा ट्विन मेरे ही अंदर है। और आप कभी भी उनको चेस नहीं करेंगे, आप उनके पीछे भागेंगे नहीं। आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो आपको कॉल या मैसेज करते हैं या नहीं, क्योंकि आप अपने ऊपर ही फोकस्ड हैं और इसके द्वारा आपने अपनी ज़िंदगी को और ज़्यादा बेहतर बना लिया है। आप खुद से प्यार करते हैं, अपनी कंपनी को एंजॉय करते हैं और हाई वाइब्रेशन में रहते हैं, जिसके द्वारा आप थ्री डी की बहुत सी चीज़ों को मैनिफेस्ट करने लगते हैं। सिक्स पॉइंट है थ्री डी और फाइव डी में अबंडेंस।
पहले आप अपने जीवन में बहुत संघर्ष करते थे, परेशानियों का सामना करते थे, आपके जीवन में बहुत सी ऐसे रुकावटें थी, आपके काम बन नहीं रहे थे, फाइनेंशियल प्रॉब्लम थे, हेल्थ इशू थे या जॉब या सर्विस नहीं थी। लेकिन जब आप खुद के भीतर काम करते हैं तो ब्लॉकेजेस हटते हैं और उसका प्रभाव बाहर दिखाई देता है। आप थ्री डी में जॉब, सर्विस या बिजनेस करने लगते हैं, आपको अबंडेंस मिलने लगता है, आपको मनी की कोई प्रॉब्लम नहीं होती, हेल्थ भी बहुत अच्छा रहने लगता है। इसके साथ ही फाइव डी में भी आपको अबंडेंस मिलते हैं, आपको बहुत से spiritual गिफ्ट्स मिलते हैं, आत्मिक वरदान, और इसके द्वारा आप spiritual लेवल पर अपना एक कैरियर बनाते हैं, Soul Purpose करते हैं। तो इस प्रकार आपको थ्री डी और फाइव डी में अबंडेंस ही अबंडेंस मिलता है, सक्सेस और प्रोग्रेस ही मिलता है। सेवन्थ पॉइंट है, ट्रिगर नहीं होते। जब आप लो वाइब्रेशन में होते हैं तब सबसे ज़्यादा आपको ट्रिगर किया जाता है, लेकिन जब आप हाई वाइब्रेशन में होते हैं तो कोई भी आपको ट्रिगर नहीं कर सकता, चाहे वो आपका ट्विन हो या कोई दूसरा इंसान। पहले जब आप अपने ट्विन को उनकी वाइफ या गर्लफ्रेंड के साथ फोटो में, डीपी में या कहीं पर भी देखते थे तो आपको बहुत गुस्सा आता था, एक जेलसी आ जाती थी। लेकिन अब आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अगर वो बातें दिखाई भी दे जाए तो भी आप ट्रिगर नहीं होंगे। तो इतना आपने खुद को हील किया है, बैलेंस किया है कि अब कोई भी बात आपको ट्रिगर नहीं कर सकती। ये बताता है कि आपने खुद को बहुत ज़्यादा हील किया है और आप पूरी रीति से बैलेंस्ड है। एट्थ पॉइंट है इनर पीस का होना। पहले एक बेचैनी रहती थी, व्याकुलता रहती थी, हर वक्त आप दुख में, हताशा और निराशा में रहते थे। लेकिन अब जब आपने खुद को कंप्लीट कर लिया है तो आपके भीतर एक इनर पीस आ गई है, एक हार्मनी आ गई है। और ये इनर पीस डिवाइन की प्रेजेंस है, क्योंकि जब आप डिवाइन की प्रेजेंस से भर जाते हैं तो उस वक्त आप कंप्लीट हो जाते हैं। उस वक्त एक ऐसी स्थिति होती है जब आपको ऐसा लगता है कि आप जन्नत में हैं। तो ये स्थिति आपको तब मिलती है जब आप अपनी पूरी एनर्जी खुद में लगाते हैं और डिवाइन से सोल मर्जिंग कर लेते हैं। नाइन्थ पॉइंट है रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझना।
रिस्पॉन्सिबिलिटी यानी कि जिम्मेदारी, ये डीएम की एक विशेषता है और इसके द्वारा ही वो बहुत कर्मठ होते हैं, वो लॉजिकल होते हैं, वो अपने और अपने फैमिली के प्रति बहुत ज़्यादा निष्ठावान होते हैं और उसके बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं। तो जब यही गुण डीएफ में आ जाता है, डीएफ भी जब लॉजिकल हो जाती है, अपनी जिम्मेदारियों को समझने लगती है, तो वो खुद पर ध्यान देने लगती है, अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करने लगती है, अपने हेल्थ पर, कैरियर पर ध्यान देने लगती है। खुद के अलावा वो अपने घर परिवार, अपने समाज, देश या दुनिया के बारे में सोचने लगती है, मदर अर्थ को सर्व करती है, ह्यूमनिटी को सर्व करती है। इसके द्वारा वो अपना Soul Purpose भी अदा करती है। तो ये वो सारे पॉइंट्स हैं जो एक डीएफ को रनर बनाते हैं। यानी कि जब वो खुद पर काम करके कंप्लीट हो जाती है तो उस वक्त वो अपने रियल फॉर्म में आ जाती है। अब उसको बिल्कुल भी ध्यान नहीं रहता कि उनके डीएम क्या कर रहे हैं या उनकी ज़िंदगी में क्या हो रहा है, क्योंकि उन्होंने अपनी एनर्जी को सेव कर लिया है और उनकी एक परसेंट एनर्जी भी उनके डीएम की ओर नहीं जाती, क्योंकि डीएफ खुद की ओर फोकस्ड है। तो ऐसे में डीएम का क्या होता है, डीएम को बेचैनी होने लगती है, घबराहट होने लगती है, क्योंकि अब उनको डीएफ की एनर्जी नहीं मिलती। अब उन्हें उत्सुकता होने लगती है कि अब डीएफ उनका पीछा क्यों नहीं कर रही है, क्योंकि उन्होंने हमेशा डीएफ को अपने पीछे भागते हुए देखा था और वो डीएफ की वीकनेस को भी जानते हैं कि डीएफ उनसे बहुत प्यार करती है। लेकिन जब डीएफ का कॉल या मैसेज आना बंद हो जाता है तब डीएम को बहुत बेचैनी होती है, उनके हार्ट में पेन होने लगता है, उनको घबराहट होने लगती है, उनको चिंता सताने लगती है कि आखिर डीएफ गई कहाँ। और उसके बाद वो डीएफ को चेस करना शुरू करते हैं। डीएफ ही है जो डीएम को हील कर सकती है, उनको हाई वाइब्रेशन में रख सकती है। लेकिन जब डीएफ की एनर्जी डीएम को मिलना बंद हो जाती है तो डीएम एनर्जी लेवल पर ड्रेन होने लगते हैं। उस वक्त वो बहुत ज़्यादा उदासी में आ जाते हैं, बहुत ज़्यादा अधूरापन को फील करने लगते हैं और फ्रेंड सर्कल में भी वो रहना नहीं चाहते, बात बात पर इरिटेट हो जाते हैं और परेशान रहने लगते हैं। फिज़िकली, मेंटली, फाइनेंशियली उनको प्रॉब्लम्स होने लगते हैं, हेल्थ इशू होने लगते हैं, फाइनेंशियल लॉस होने लगते हैं, मेंटल पीस नहीं होता।
उस वक्त इन सारी बातों को देखकर उन्हें यही लगता है कि डीएफ उनकी लकी चार्म थी, उनके साथ रहकर उनको हीलिंग मिलती थी, वो हाई वाइब्रेशन में रहते थे। अब वो निर्णय करते हैं कि वो उनको ढूंढेंगे या उनको चेस करेंगे। तो उसके लिए वो अपने बहुत से ऐसे फ्रेंड्स या कुछ ऐसे शुभचिंतक जिनसे डीएफ के बारे में पूछते हैं, उसके बारे में पता लगाते हैं। अगर डीएफ सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा फेमस है तो सोशल मीडिया पर वो जाकर उनको फॉलो करते हैं, छुप छुप कर उन्हें देखते हैं। इंस्टाग्राम या स्टेटस या डीपी या फेसबुक, इसमें वो उनको फॉलो करते हैं, उनके बारे में पतासाजी करते हैं। तो जो काम डीएफ करती थी डीएम को जब वो उनको चेस करती थी, वही काम अब डीएम करने लगते हैं। अब वो डीएफ को चेस कर रहे होते हैं। यहाँ पर मैं एक बहुत ही इम्पोर्टेंट बात बता दूं कि डीएम को भी फियर होता है। जिस प्रकार डीएफ को फियर होता था जब वो अपने डीएम को चेस कर रही होती थी कि डीएम कहीं उनको छोड़ कर न चले जाए, थर्ड पार्टी उन्हें ले ना जाए, अब यही फियर डीएम में होता है, क्योंकि इतने समय से नो कांटेक्ट में रहने की वजह से डीएम को ये फियर होता है कि कहीं उनकी डीएफ ने उन्हें हमेशा के लिए छोड़ तो नहीं दिया, किसी और कनेक्शन में चली तो नहीं गई, किसी और के साथ उन्होंने शादी तो नहीं कर ली। इस वजह से वो फियर में आ जाते हैं। उनको यही लगता है कि क्या मैंने अपनी डीएफ को खो दिया, और इस वजह से वो उनके पीछे भागते हैं। यहाँ पर उनको अपनी डीएफ की वैल्यू समझ में आती है, उन्हें वो सारी बातें याद आती है जब वो डीएफ को लगातार हर्ट करते थे, ट्रिगर करते थे, और उस वक्त जब डीएफ परेशान हो रही होती थी तो वही बातें अब डीएम के लाइफ में होना शुरू हो जाता है। वो भी परेशान होते हैं, वो भी हर्ट होते हैं। क्यों? क्योंकि अब डीएफ उन्हें तवज्जो नहीं दे रही है। डीएफ जिस प्रकार उन्हें सराखों पर बैठाती थी, अब वो उन्हें भाव नहीं दे रही है। यहीं से डीएम ट्रिगर होते हैं और ये जानना चाहते हैं कि आखिर डीएफ के लाइफ में हो क्या रहा है। इस वजह से वो उनको चेस करना शुरू करते हैं। तो जब डीएम एक chaser के रूप में होते हैं तो डीएफ रनर के रूप में होती है। यहाँ पर डीएफ के लिए बहुत ज़रूरी है कि वो डीएम को चेस करना छोड़ दे, क्योंकि जब वो ऐसा करेगी तो ही खुद पर एनर्जी लगा पाएगी, और जिस दिन वो खुद पर एनर्जी लगाएगी, अपनी क्रिएटिविटी पर ध्यान देगी, अपने Soul Purpose से जुड़ेगी, डिवाइन से सोल मर्जिंग करेगी, तो वो अपने रियल फॉर्म में आ जाएगी। और उसके बाद उसकी चमक इतनी होगी कि उसके डीएम को उसकी ओर आना ही पड़ेगा, उसे एक चेजर बनना ही पड़ेगा। तो जितने भी पॉइंट्स मैंने बताए हैं, अगर आपको अधिक से अधिक रेजोनेट होते हैं तो आप एक रनर के रूप में हैं और इस स्थिति में आपके डीएम को चेजर बनना ही पड़ेगा। देखिए, अगर आपने अपनी वैल्यू नहीं समझी, अपनी कीमत को नहीं जाना, तब तक आपके डीएम आपकी वैल्यू नहीं करेंगे। उस प्यार को, उस सम्मान को और उस वैल्यू को पाने के लिए आपको ज़रूरी है अपनी ओर मुड़ना, खुद से जुड़ना, खुद पर काम करना और अपने रियल फॉर्म में आना। जिस दिन ऐसा होता है, आपके डीएम, आपके divine masculine एक चेजर बन जाते हैं। तो प्रियो, होप सो ये बातें आपको हेल्प करे। तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and God bless you all. मेरी सोल फैमिली, आप सभी की जर्नी पूरी हो।